दोस्तों, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से एक नहीं छः छः खुशखबरी निकल के आ रही है। आप लोग जानते होंगे कि आज प्रतियोगी मोर्चा की टीम चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष साहब हैं डॉक्टर वीरेश कुमार, उनसे मिलने गई थी और यहाँ पर वार्ता हो चुकी, लगभग डेढ़ घंटे वार्ता चली है और इस वार्ता के दौरान छः बड़ी अपडेट आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ जो ज्ञापन दिया गया था, ज्ञापन में कौन-कौन सी मांगें रखी गई थी, क्योंकि जब आपको ये चीज़ें क्लियर होंगी कि मांगें क्या थी, ठीक है, तभी आप ये समझ पाएंगे कि उसका हल क्या निकला है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए, सबसे पहले ज्ञापन आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पर पॉइंट नंबर एक में मेंशन किया गया था कि विभिन्न समाचार पत्रों एवं उप सचिव चयन बोर्ड की प्रतियोगी मोर्चा के सदस्यों के वार्ता से स्पष्ट हुआ कि टीजीटी के 4500, प्रवक्ता के 850 व प्रधानाचार्य के 2000 पदों के अधियाचन चयन बोर्ड को प्राप्त हैं, जो कि बिल्कुल अपर्याप्त हैं। उक्त अधियाचन वर्ष 2016 व 2021 विज्ञापन के समायोजन हेतु नवंबर 2021 में मांगा गया था, जबकि उसके बाद पूरे प्रदेश में हजारों पद रिक्त हुए हैं। उक्त दशा में आपसे विनम्र आग्रह है कि विज्ञापन जारी करने के पूर्व कम से कम 15 दिनों के लिए अधियाचन प्राप्ति हेतु तो पुनः पोर्टल खोले जाने का निर्णय लेने की महान कृपा करें। तो पहला पॉइंट यहाँ पर ये रखा गया था। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पर देखिए, आप लोग जानते होंगे उत्तर प्रदेश में जो अशासकीय सहायता प्राप्त संस्कृत माध्यमिक विद्यालय, वहाँ पर नई भर्तियाँ होने वाली हैं और एक पहली बार चयन बोर्ड इन भर्तियों को संपन्न कराएगा। ठीक है, तो इसका जो जिम्मा है चयन बोर्ड को ही मिला है। उसके बारे में यहाँ पर देखिए पॉइंट नंबर दो में लिखा गया था कि आपका चयन किया गया है, संस्कृत विद्यालयों में चयन बोर्ड द्वारा ये भर्तियाँ होनी है। ठीक है, अतः इन पर जो तुरंत कार्रवाई किए जाने की आवश्यकता है, जिससे बेरोजगार छात्रों को अतिशीघ्र नौकरी मिल पाए। अब जो तीसरा पॉइंट था वो आपके सामने यहाँ पर था कंप्यूटर शिक्षकों की भर्तियों को लेकर के। आप लोग जानते हैं इतना हाईटेक ज़माना होते हुए भी अभी तक एडेड विद्यालयों में कंप्यूटर शिक्षक की भर्ती नहीं होती है, जबकि जीआईसी विद्यालयों में एलटी ग्रेड और प्रवक्ता के कंप्यूटर विषयों की भर्तियां होती हैं। तो जब जीआईसी में होती है तो माध्यमिक विद्यालयों में एडेड में क्यों नहीं होती है, बड़ा प्रश्न है। इसको लेकर के भी मांग की गई थी कि कंप्यूटर शिक्षकों की भर्तियां की जाएं। हालांकि सरकार भी इसमें अब प्रयास कर रही है, पदों का ब्यौरा मंगाया था सरकार की तरफ से, कहा गया था कि इसका जो पदों का ब्यौरा भेजा जाए उसके बाद पद सृजित किए जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कहा गया था, मांग की गई थी कि अधियाचन मंगा करके इन पदों को भी नई टीजीटी पीजीटी भर्ती के माध्यम से भरा जाए। चौथा पॉइंट तो यहाँ पर था कि 2011 के जीव विज्ञान का रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हो पाया है, तो इस रिजल्ट को भी अतिशीघ्र जारी किया जाना चाहिए, जिससे जो भी छात्र इंतजार कर रहे हैं उनको यहाँ पर नौकरी मिले, उनका इंतजार समाप्त हो। पांचवा पॉइंट यहाँ पर था 2016 एवं 2021 के कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो अभी भी समायोजन के लिए भटक रहे हैं, तो उनका समायोजन किए जाने के संबंध में यहाँ पर बात कही गई थी।
छठवां पॉइंट यहाँ पर 2016 और 2021 की रिक्तियों से अधिक वाले जो अभ्यर्थी यानी जो वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थी हैं उनको जो है समायोजित करने की बात कही गई थी, यानी उनको ज्वाइनिंग देने की बात कही गई थी, वो भी काउंसलिंग के माध्यम से। अभी आप लोग जानते हैं वर्तमान में तेरह तीन नियम के अनुसार जिला विद्या निरीक्षकों को वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग की जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन उस प्रक्रिया के अंतर्गत वेटिंग लिस्ट से ज्वाइनिंग हो पाना बहुत नामुमकिन लग रहा है। हालांकि कुछ छात्रों की ज्वाइनिंग जरूर हुई है, लेकिन ज़्यादातर छात्र अभी भी ज्वाइनिंग नहीं कर पाए हैं। तो काउंसलिंग के माध्यम से नियुक्ति देने की मांग की गई थी। और यहाँ पर आज की डेट साइन आप लोग चयन बोर्ड के देख सकते हैं और यहाँ पर जो अभ्यर्थी गए थे उनके यहाँ पर नाम मोबाइल नंबर दिए गए हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया ज्ञापन। अब यहाँ पर क्या अपडेट निकल के आई वो आपको वो बताता हूँ। प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से सारी चीज़ें ऑफिशियली रूप से निकल करके सामने आ चुकी हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह प्रेस विज्ञप्ति जिसमें विक्की खान के द्वारा सारा कुछ अपडेट किया गया है। देखिए यहाँ पर दिया गया कि आज माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर हृदय सम्राट महानायक विक्की खान भाई के नेतृत्व में सात सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल के अध्यक्ष चयन बोर्ड श्री वीरेश कुमार से साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के डेढ़ बजे के बीच वार्ता हुई है। ठीक है, और वार्ता के क्रम में उन्होंने प्रतिनिधिमंडल को आश्वस्त किया कि अब यहाँ पर जो पहली बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए जिसको जान करके आप झूम उठेंगे वो ये है कि नया विज्ञापन वर्ष 2022 का जून माह में विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा तथा जो सीटें बढ़ेगी उनको इसी विज्ञापन में समाहित किया जाएगा। विज्ञापन की एक कॉलम में ये लिखा रहेगा कि सीटें घट बढ़ सकती हैं। यानी चयन बोर्ड ने ये कहा है कि जो विज्ञापन है आपका जून में जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अधियाचन वाला जो सिस्टम है वो बाद में भी लिया जा सकता है और बाद में भी पदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर पॉइंट नंबर एक में ये कहा गया था कि पंद्रह दिनों के लिए पोर्टल पुनः खोला जाए और उसके बाद जो सीटें आएँ फिर कुल पदों का विज्ञापन जारी किया जाए। इस पर चयन बोर्ड ने कहा है कि अधियाचन हम बाद में भी ले लेंगे, ठीक है, विज्ञापन आपका जून में जारी कर देंगे और जैसे ही रिक्त पदों का ब्यौरा अतिरिक्त वाला आता है तो उन पदों को विज्ञापन में जोड़ दिया जाएगा। तो कहने का मतलब इससे देखा जाए तो पदों की संख्या में बाद में बढ़ोतरी हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर अभ्यर्थियों का जो समय नष्ट होगा अधियाचन लेने में वो नहीं होगा, विज्ञापन आ जाएगा। ये बात कही जरूर है, कितनी सत्य होगी वो तो समय ही बताएगा, ठीक है, लेकिन यहाँ आश्वासन जरूर दिया गया कि विज्ञापन आपका जून माह में जारी हो जाएगा। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पर देखें, संस्कृत विद्यालयों में भर्तियों को लेकर के है। संस्कृत विद्यालयों में सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक की भर्ती को लेकर के एक प्रस्ताव शासन भेजा गया है। प्रस्ताव के अनुमोदन के बाद इस भर्ती को चयन बोर्ड द्वारा निष्पादित किया जाएगा। यानी इस पर भी कार्य चल रहा है, लेटर चयन बोर्ड की तरफ से गया है, शासन के अप्रूवल का इंतजार है, उसके बाद संस्कृत विद्यालयों में भर्तियाँ होंगी।
आपको बता दें, संस्कृत विद्यालयों में जो भी भर्तियां होंगी उनके रिक्त पदों का ब्यौरा ऑलरेडी चयन बोर्ड के पास आ चुका है, उसका मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ संस्कृत विद्यालय में पद रिक्त हैं तो हमारे टेलीग्राम पे पूरी पीडीएफ अवेलेबल है, जिला वाइज और कॉलेज वाइज वहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पर देखिए, कंप्यूटर शिक्षकों की भर्तियों को लेकर के है। इस पर भी चयन बोर्ड की तरफ से बयान दिया गया कि अभी तक चयन बोर्ड को कंप्यूटर शिक्षक का एक भी पद का अधियाचन नहीं आया है। तो ये बात तो सब कोई जानता है कि जब अभी तक पद सृजित ही नहीं है तो अधियाचन कैसे पहुंचेगा। तो फिलहाल सरकार भी इस पर प्रयास कर रही है, सरकारी पदों का ब्यौरा मांगा था, ठीक है, और उम्मीद है कि इस बार इनका जो पदों का सृजन है वो हो जाएगा और नई भर्ती में पद जुड़ सकते हैं। लेकिन अभी हंड्रेड परसेंट सिक्योरिटी नहीं है कंप्यूटर शिक्षकों की भर्तियों को लेकर के। लेकिन ये जरूर कहा गया कि जैसे हमें अधियाचन प्राप्त होता है तो चयन बोर्ड जो है उन पदों को इसी भर्ती में जोड़ देगा, ठीक है। अब जो चौथा पॉइंट है वो वहाँ पर देखें 2011 के जीव विज्ञान रिजल्ट को लेकर के है। 2011 में जीव विज्ञान का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है और इसमें जब विज्ञापन जारी किया गया तो उस समय तिरासी पदों का अधियाचन प्राप्त था, जिसमें से 50 सीटें भर चुकी हैं, यानी समाप्त हो चुकी हैं। चयन बोर्ड ने अभी इन पदों का वेरिफिकेशन करवाया तिरासी पदों का, तो केवल 33 सीटों का ही वेरिफिकेशन हो पाया है, 50 सीटें किसी कारण से भर गई हैं। अब इन 33 सीटों पर कैसे रिजल्ट जारी होगा, ये एक बड़ा प्रश्न है। और वर्तमान में देखा जाए तो चयन बोर्ड में कोई सदस्य भी नहीं है, सारे सदस्य रिटायर हो चुके हैं, नए सदस्यों के भर्ती प्रक्रिया इस समय चल रही है, ठीक है। तो उसी के बारे में यहाँ पर कहा गया कि जैसे ही चयन बोर्ड में नए सदस्य आते हैं तो उसके उपरांत मीटिंग होगी और मीटिंग पर ही इसका निर्णय लिया जाएगा। पांचवा पॉइंट यहाँ पर 2016 एवं 2021 के जो अभ्यर्थी समायोजन के लिए बचे हुए हैं इनकी संख्या लगभग 14 है, ठीक है, तो इनका भी जो है समायोजन किया जाएगा। अब छठवां जो पॉइंट है वो यहाँ पर वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को लेकर के, तो यहाँ पर देखिए एक बार फिर से स्पष्ट किया गया है कि 2016 और 2021 के जो भी अभ्यर्थी प्रतीक्षा सूची में है उनकी जो नियुक्ति तेरह तीन नियम के अनुसार जिला विद्या निरीक्षक द्वारा ही की जाएगी, क्योंकि नियमावली में ऐसा ही प्रावधान तो चयन बोर्ड उसमें कुछ नहीं कर सकता है। हालांकि चयन बोर्ड ने यह जरूर कहा है कि अगर शासन इस पर तेरह तीन नियम में कोई छूट देता है तो चयन बोर्ड द्वारा काउंसिलिंग के माध्यम से इस पर नियुक्ति पर विचार किया जा सकता है। लेकिन ये इतना सम, मतलब संभव नहीं है कि शासन इस पर छूट देगा, क्योंकि ऑलरेडी चयन बोर्ड द्वारा छूट देने के लिए कई पत्र लिखे जा चुके हैं, लेकिन चयन शासन की तरफ से अभी इस पर कोई भी छूट नहीं दी गई है। तो बहुत कम उम्मीद है कि ये भर्तियाँ जो हैं वेटिंग वाली काउंसलिंग के माध्यम से होंगी। हालांकि अगर इसमें कोर्ट कोई एक्शन लेता है, अभ्यर्थी कोर्ट जाते हैं, कोर्ट से आदेश मिलता है कि चयन बोर्ड या निदेशालय काउंसलिंग के माध्यम से भर्तियां करे, ज्वाइनिंग दे, तो ये चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं। तो दोस्तों ये हो गई आज की सारी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।